नमस्कार दर्शकों शरत पूनिमा की तिथी को बिशिर्स माना गया है इस दिन चंद्रमा 16 कलाओं में पूर्ण होता है शरत पूनिमा कब है और इस दिन का क्या महत है तो आईए जानते हैं दर्शकों पांचांक के अनुसार 30 सक्टूबर 2020 को पूनिमा की तिथी है इस पूनिमा की तिथी को ही शरत पूनिमा कहा जाता है शरत पूनिमा को कौमुदी ब्रत कोजागरी पूनिमा और रास पूनिमा के नामों से भी जाना जाता है पौराणिक माननताओं की अनुसार शरत पूनिमा क को ही भगवान श्री कृष्ण ने महारस रचाया था ऐसी धार्मिक धार्णा है कि शरत पूरिमा की रात्री में चंद्रमासी की क्रिणों से अम्रित की बूंदें प्रत्थिवी पर गिरती हैं दर्शकों मैं आपको बता दू कि शरत पूरिमा के दिन अगर आप मातालक्ष्मी की पूजा करते हैं तो मातालक्ष्मी प्रसन्न हो जाती हैं तो दर्शकों हम बात कर रहे थे कि शरत पूरिमा की रात्री में खीर बनाकर रखने की भी परंपरा है पूरिमा की रात्री को चांदनी रात भी कहा जाता है इस दिन चंद्रमा देखने में बहुत ही सुंदर 30 अक्टूबर 2020 को 7 बचकर 12 मिनट पर शरत पूरिमा तिथी समापती कब है वो है 31 अक्टूबर 2020 को रातरी 8 बचकर 18 मिनट पर शरत पूरिमा का ब्रत कैसे रखा जाता है शरत पूरिमा का ब्रत विशेस माना गया है ऐसी मानता है कि शरतपूरिमा का ब्रत रखने से रोख से मुक्ती मिलती है जो लोग गंभीर रोख से पीडित है उनके लिए शरतपूरिमा का ब्रत रखना विश्यस फलदाई माना गया है विश्यस बात ये है कि शरतपूरिमा को शाम के समय खीर बनाई जाती है और इस खीर को रात के समय चंद्रमा की रोशनी में रखा जाता है एगले दिन इस खीर को प्रसाद रूप में ग्रहेंड किया जाता है शरत्पूरिमा का ब्रत संतान की लंबी आयू के लिए भी रखा जाता है ये ब्रद सुक सामरिदी लाता है शरत पूरिमा पर तामे ये मिट्टी के कलस पर बस्तर से ढकी वह लक्षमी जी की प्रतिमा को स्थापित कर पूजा करने का विधान बताया गया है वहीं इस दिन की के सो दीपक चलाएं जाते हैं ऐसा करने से घर लक्षमी जी की क्रपा बरस्ती है और नाकरात्मक उर्जा का नाश होता है तो दर्शिकों ये थी शरत पूर्मा से जुड़ी एक हमारी छोटी सी जानकारी अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो आप अपने मित्रों से रिस्तेदारों से हमारी इस वीडियो को शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सकाइब कीजिए और बेल आइकन दबा दिजिए जिससे कि आपको हमारी सभी नई वीडियो का अपडेशन मिलता रहे है नेक्स नाइन स्पीचों से रज़त की रिपोर्ट